नमस्कार, जय हिंद प्यारे साथियों, कैसे हैं आप सभी लोग? मैं आशा करता हूं आप सभी लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, तंदुरुस्त होंगे और अच्छे से अपनी आगामी परीक्षाओं की तैयारी भी कर रहे होंगे। जैसे कि आप सभी लोग जानते हैं कि डेली बेसिस पर हमारी चार बजे वाली क्लास होती है और एक सुबह सवा दस बजे क्लास होती है। दोनों क्लासेस को ज़रूर अटैम्प्ट किया कीजिए, मगर आज एक एक्स्ट्रा क्लास है शाम सात बजे पॉलिटिकल साइंस की, पोल साइंस की, तो उसको भी कवर करेंगे। संतोष जी, सानिया जी, समीर जी, जुहान जी, बरखा सिंह जी, शिल्पा जी, समीर करण साहब, Nitish Yadav ji, Priyanka ji, very good evening to all of you, बहुत बहुत स्वागत है। जैकी कुमार साहब, संध्या जी, रत्ना शर्मा जी, स्वेकर संस्कृतियन, प्रियंका जी, अंशु कुमारी जी, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी लोगों का। Very good evening to all of you. जल्दी से क्लास को शेयर कर दो क्योंकि फिर ना भाई वो मौका ना निकल जाता है हाथ से। मान लो स्टार्टिंग के पाँच ही तुम्हें आते थे और स्टार्टिंग के पाँच ही तुमने अटैम्प्ट नहीं किए, उसके बाद ऐसा होता है कि फिर कोसता है इंसान खुद को कि यार मैं पहले क्यों नहीं आया। जब बाद में क्लास देखोगे तो ऐसा लगा मैं पहले क्यों नहीं आया, कम से कम मेरे स्टार्टिंग के पाँच सही होते, लास्ट के दस सही होते, पंद्रह होते, मेरा आराम से टॉप पचास में नंबर आ जाता। ठीक, अनुरागनी जी, हर्षित जी, पीनू, बहुत बहुत स्वागत है। रूपा गुप्ता जी, निशु जी, अलीशा जी, श्याम सिंह जी, वंदना जी, Krishna Kumar A N sir, बहुत बहुत स्वागत है। C R Raghuvanshi, Sanjeev ji, very good evening to all of you. A K दो सौ तीन, सानिया रानी जी, विजय गुप्ता जी, मोहम्मद रिजवानुल हक साहब, बहुत बहुत स्वागत है। Champu ji, Dheeraj Yadav ji, Amit Kumar ji, very good evening to all of you. तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपने उसी तकिया कलाम के साथ कि ना थके हैं पाँव कभी, ना थके हैं पाँव कभी, ना हमने हिम्मत हारी है, हमने देखे हैं दौर कई और आज भी हम सब लोगों का सफ़र जारी है। तो चलिए जारी करते हैं आज हमारे सफ़र को, शुरू करते हैं क्लास को। <coughs> लगाते हैं यहाँ पर पोल, क्लास को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। सवाल है, भरतनाट्यम कला को प्रोत्साहित करने के लिए कला क्षेत्र संस्थान चेन्नई की स्थापना किसने करी थी? कला क्षेत्र इंस्टीट्यूट जो चेन्नई में स्थापित किया गया था वो किसके द्वारा किया गया था? सवाल यहाँ पर यह है। <coughs> इन्हें पद्म भूषण दिया गया है और इन्हें संगीत नाटक अकेडमी अवार्ड दिया गया है। ठीक, इन्हें इन्हें पद्म भूषण पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। पद्म भूषण अवार्ड दिया गया था कौन से ईयर में, कौन से वर्ष में? उन्नीस सौ छप्पन में, 1956 में। और संगीत कला अकेडमी अवार्ड दिया गया था, संगीत कला अकेडमी, संगीत कला अकेडमी अवार्ड दिया गया था इन्हें, और ये अवार्ड जो है वो दिया गया था 1967 में, उन्नीस सौ सड़सठ में। इसके अलावा राज्यसभा की सांसद भी रही हैं। इसके अलावा राज्य सभा से सांसद भी ये आपको देखने के लिए मिल जाएंगी। उन्नीस सौ बावन में सांसद बनी थी, 1952 में ये सांसद बनी थी। सवाल का सही जवाब है रुक्मणी देवी अरुंडेले। संबंध है भरतनाट्यम से। किससे? भरतनाट्यम से इनका संबंध आपको देखने के लिए मिल जाएगा। भरतनाट्यम का संबंध है तमिलनाडु से। कहाँ से जी? तमिलनाडु से। क्लियर।
आशा करता हूँ जितने पॉइंट्स बनते हैं सारे के सारे कवर हो गए होंगे एक ही साथ। सवाल का सही जवाब क्या है? रुक्मणी देवी अरुंडेले जी इस सवाल का सही और सटीक जवाब है। ठीक, क्लियर। सवाल का सही जवाब क्या है? ऑप्शन नंबर ए। देखते हैं कितने स्टूडेंट्स ने जवाब सही दिया है। सबसे तेज जवाब, बहुत सारे लोग गलत हैं यार, टी बाला सरस्वती नहीं है भाई इसका जवाब। इसका जवाब है Rukmini Devi Arundale. Option number A सवाल का सही जवाब था, रुक्मणी देवी अरुंडेले इस सवाल का सही और सटीक जवाब था। ठीक, <coughs> ऑप्शन नंबर ए सवाल का सही जवाब था। भरतनाट्यम कला को प्रोत्साहित करने के लिए कला क्षेत्र संस्थान चेन्नई की स्थापना 1936 में रुक्मणी देवी अरुंडेले द्वारा और उनके पिता जॉर्ज अरुंडेले द्वारा की गई थी। कला क्षेत्र फाउंडेशन को भारत सरकार द्वारा वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे में संसद के अधिनियम द्वारा राष्ट्रीय महत्व के संस्थान के रूप में भी घोषित कर दिया गया था। ठीक, 22% विद्यार्थियों में से जयसिंह मेहर, ए आर मिंटू पासवान, जैकी कुमार, शंकर कुमार, कुर्जे फ्रगे, आदित्य कुमार, विजय गुप्ता और R N college deputy English, ये वो छात्र छात्राएं हैं जिन्होंने जवाब एकदम सही दिया है। ठीक, बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन, सर सबसे अधिक मछली उत्पादन करने में कौन-कौन से राज्य आपको देखने और कौन सा देश नंबर वन मिल जाएगा? सवाल यहाँ पर यह है। <coughs> इसके साथ साथ भारत में अगर हम बात करें तो भारत में प्रथम स्थान पर कौन सा राज्य मिल जाएगा? तो भारत में प्रथम स्थान पर राज्य मिल जाता है सर आंध्र प्रदेश। भारत में प्रथम स्थान पर कौन सा राज्य मिल जाता है सर? तो भारत में प्रथम स्थान पर आपको राज्य देखने के लिए मिल जाएगा। उस राज्य को हम जानते हैं किस नाम से सर? तो उस राज्य को हम आंध्र प्रदेश के नाम से जानते हैं। ठीक, सेकंड नंबर पे कौन मिल जाएगा? पश्चिम बंगाल। और थर्ड नंबर पे यहाँ पर आपको मिल जाएगा गुजरात। ठीक, तो प्रथम स्थान पर आंध्र प्रदेश है। सेकंड नंबर पर अगर आपसे पूछा जाता है तो वेस्ट बंगाल, पश्चिम बंगाल। <coughs> तीसरे स्थान पर आपसे पूछा जाता है तो गुजरात मिल जाता है। 2022 के आसपास चौथे स्थान पर आपको बिहार देखने के लिए मिल जाता था। अपना राज्य बिहार जो था वो यहाँ देखने के लिए मिल जाता था। यहाँ अगर हम बात करें, पहले स्थान पर चाइना है, दूसरे पे भारत है और तीसरे पे है इंडोनेशिया। तीसरे पे कौन है? तीसरे पे है सर इंडोनेशिया। पहला, दूसरा और तीसरा। देखो इन क्वेश्चन में अगर तुक्का मारने की भी नीड हो ना, देखो भारत ऑप्शन में है नहीं, ठीक। अगर ऐसे क्वेश्चन में तुक्का मारने की नीड हो, भारत ऑप्शन में नहीं था, चाइना यूएसए था। यूएसए की आबादी इकतीस या तैंतीस करोड़ है अब, चाइना की आबादी 140 करोड़ है। तो सिंपल सी बात है, हो ही नहीं सकता सर कि यूएसए हो, सिंपल सी बात है चाइना ही होगा। तो ऑप्शन नंबर बी सवाल का सही जवाब है चीन। <coughs> और अधिकतम लोगों ने सही तुक्का मारा है, बहुत बढ़िया खिलाड़ियों।
चलिए, सवाल का सही जवाब सबसे तेज़ दिया है समीर करण जी, वर्षा कश्यप, सिया रघुवंशी, संध्या, सैम सिंह, हर्षित राज, आदित्य कुमार, मेहर, शंकर कुमार, ममता यादव, अभिमन्यु कुमार, अखंड भारत, दीपशिखा रंजना, रूपा गुप्ता, शक्ति कुमार, अमन आर्यन, सुदर्शन, प्रसून कुमार, एजे विक्की उन्नीस, प्रियंका जी, अखंड, आकांक्षा कुमारी, स्वेकर संस्कृतियन, अलीशा खुशवा, पिकाचू, कीर्ति तिवारी, जय सिंह, पीनू, ए के दो सौ तीन, संजीव कुमार, प्रमोद कुमार, सत्यप्रकाश, शगुफ्ता प्रवीण, निशु, राहुल राज, नीतीश यादव और एस आर न्यूज़। ये वो छत्तीस छात्र छात्राएं थे जिनका नाम टॉप छत्तीस मतलब सबसे तेज़ देने में अंकित हो गया था। सर छोटे आंख वाले पड़ोसी इनको दिखा कैसे जाता है छोटी छोटी आंखों से? अरे छोटी छोटी आंखों से बड़े बड़े काम कर दिए इन्होंने, पता नहीं कर कैसे दिए। कभी कभार मैं भी घबरा जाता हूँ। इन्होंने कॉपी किया, मगर यार कॉपी करने के लिए भी ये चाहिए। ठीक, सवाल है इंटरनेशनल पोटैटो सेंटर कहाँ पर मौजूद है? चलिए, अंतर्राष्ट्रीय पोटैटो आलू केंद्र कहाँ पर मौजूद है? <coughs> इसकी स्थापना वर्ष उन्नीस सौ इकहत्तर, नाइनटीन। आज क्वेश्चन का लेवल ना लिटरली बोल रहा हूँ, धीरे धीरे करके ना यहाँ ऐसे चढ़ेगा, जैसे सीढ़े चढ़ते हैं ना, पहला कदम, दूसरा कदम, तीसरा कदम, चौथा कदम, तो धीरे धीरे करके आप खुद देखोगे क्वेश्चन का लेवल ऐसे चढ़ेगा। सेम पॉलिटिकल साइंस में सात बजे, ठीक, वहाँ भी पोल का इस्तेमाल करेंगे। इसकी स्थापना कब की गई थी सर? इसकी स्थापना की गई थी वर्ष उन्नीस सौ इकहत्तर में, नाइनटीन सेवेंटी वन में। ठीक, सवाल का सही जवाब क्या है? जो शिमला दे रहा है उसका गलत है। सवाल का सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय आलू केंद्र, ठीक, मुख्यालय लीमा पेरू के अंदर स्थित है। सभी का गलत है लगभग। <coughs> लीमा पेरू में मौजूद है, स्थापना हुई थी नाइनटीन सेवेंटी वन में। अगर आप लोग बोलो तो गलत की संख्या दिखाने के लिए बी लगा दूं, क्योंकि मेरे को लगता है सेवेंटी परसेंट के आसपास लोग बी जवाब दे के बैठे होंगे। वो नाइन्टी फोर परसेंट लोगों ने बी दिया है यार। चलिए जी, मोए मोए हो गया भाई, खेला हो गया बाबू भैया। ठीक, शपथ सी ले ली है तो ऐसा लग रहा है कुछ। चौरानवे फीसदी बच्चों ने जवाब दिया है ऑप्शन नंबर बी। इंटरनेशनल लिखा हुआ है, नेशनल कहीं नहीं लिखा हुआ था, मगर हम हम वो विद्यार्थी हैं जो आतंक काट देंगे। ठीक, ठीक है जी। <coughs> इंटरनेशनल पढ़ ही नहीं पाए, कोई दिक्कत नहीं है सर। सवाल का सही जवाब इंटरनेशनल पोटैटो सेंटर की बात कर रहा था सर, अंतर्राष्ट्रीय पोटैटो सेंटर की बात कर रहा था। क्या है सवाल का सही जवाब? लीमा पेरू इस सवाल का सही जवाब है सर। अगर यही क्वेश्चन नेशनल पोटैटो सेंटर पे होता तो क्या जवाब देते? अब जवाब दो। अगर यही सवाल नेशनल पोटैटो सेंटर पर पूछा गया होता तब क्या जवाब देते? इसको भी ज़रा कमेंट कर दो फटाफट, ताकि इसका भी डाउट आप लोगों का क्लियर हो जाए। ऑप्शन नंबर ए सवाल का सही जवाब है लीमा पेरू।
<coughs> नवीन नायक और लिल्ली जी, इन्होंने सही समय पे जवाब दिया है, ठीक, सही समय पे। गमछा खुल गया भाई साहब क्वेश्चन में। मैं फिर कहूँगा बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, बहुत शानदार। आज ये सोचो कि पंद्रह क्वेश्चन वाला भी हो सकता है पहले ही स्थान पर आ जाए, ठीक, पंद्रह क्वेश्चन वाला भी हो सकता है पहले ही रैंकिंग पे अपना नाम दर्ज करवा ले। अगला सवाल है, भारत का पहला रबड़ टायर आधारित मेट्रो कहाँ बनाया जा रहा है? ठीक, कनाडा में जो पूरा का पूरा सिस्टम है ना वो रबर टायर बेस ही है। रबर टायर का मतलब होता है रेलवे और जो हम यातायात है ना, हमारे जो रोड यातायात है उनको मिलाकर कंबाइन कर कर एक सिस्टम बना रहे हैं जिसे रबर टायर बेस मेट्रो कही गई है। चलिए जी, <coughs> क्या रहेगा सवाल का सही जवाब? पहली अगर पूछता है दुनिया की तो पेरिस मिल जाएगी, संपूर्ण अगर पूछता है तो कनाडा मॉन्ट्रियल में मिल जाएगी। ठीक, सवाल का सही जवाब क्या है? मैं बोलूँगा बार बार, बहुत अच्छा है। अगर प्रथम रबड़ वाली पूछ लेता है, प्रथम रबड़ बेस पूछ लेता है तो सर ये पेरिस मिल जाएगी। कंप्लीट एक पूछ लेता है पूरा का पूरा तो सर ये मिल जाएगा मॉन्ट्रियल, मॉन्ट्रियल कनाडा में। <coughs> भारत की पूछ लेता है तो सवाल का सही जवाब नासिक है। देखते हैं कितने प्रतिशत लोगों ने गलत दिया होगा, क्योंकि इसमें बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो सर गलत देकर बैठे होंगे जवाब। ठीक है, बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो गलत देकर बैठे होंगे। सवाल का सही जवाब क्या है? नासिक इस क्वेश्चन का सही और सटीक आंसर है। ठीक, <coughs> बहुत बढ़िया। जीरो प्रतिशत लोग ऐसे हैं जिन्होंने जवाब सही दिया है। डी है सवाल का सही जवाब, शून्य, जीरो प्रतिशत। मैं फिर कहूँगा, हर दिन एक जैसा नहीं गुजरता, किसी दिन क्वेश्चन का लेवल आपके पेपर में खुद ब खुद मुश्किल होगा। तो आज वही दिन है, तो आज पूरी जान झोंक दो, ठीक, पूरी जान झोंक दो आज के दिन में। और अगर लग रहा है ना कि यार मुझे नहीं आता, स्किप मार दो उस क्वेश्चन को। और पता है कब जवाब दो? जब ये निकल जाए ना समय, अगर नहीं आता, मान लो तुम्हें नहीं आता ये क्वेश्चन, तो जब समय निकल जाए उसके बाद जवाब दो, ताकि तुक्का भी लग रहा है तो तुम्हारा यहाँ पे काउंट नहीं हो रहा गलत में, क्योंकि अभी तुम्हारे भाई नंबर काउंट हो रहे हैं सबके, अभी सबके नंबर काउंट हो रहे हैं, ये चीज़ ध्यान रखना। ठीक, तो सवाल का सही जवाब नासिक महाराष्ट्र आपको देखने के लिए मिल जाएगा। <coughs> नासिक महाराष्ट्र इस सवाल का सही जवाब है। चलिए कोई नहीं, अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्लास को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। अच्छा क्वेश्चन है, जल्दबाजी में गलत मत करना, जहां नंबर बन सकते हैं वहां नंबर बनाना। सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सी राजधानी मिसमैच है? निम्नलिखित में से कौन सी राजधानी मिसमैच है? सवाल यहां पर यह है। आसान है, नंबर बन सकते हैं, सबके नंबर बन सकते हैं इसमें, सौ प्रतिशत लोग सही दे सकते हैं इसका जवाब। थोड़ा दिमाग से और ध्यान से काम कीजिए बस।
<coughs> घबराइए मत सर, एक बार जब साइकिल हम पहले बार बचपन में साइकिल चलाते हैं तो गिरते ही गिरते हैं, मगर गिरने के बाद ऐसा नहीं होता कि हम साइकिल चलाना ही छोड़ दें जीवन भर। तो साइकिल चलाएंगे तो ही तो गिरेंगे, चलाएंगे नहीं तो गिरेंगे कैसे? अटेम्प्ट कीजिए, मगर लग रहा है बिल्कुल ही नहीं आता, कहीं कुछ नहीं पता है तो मत कीजिए, ठीक। न्यूयॉर्क की राजधानी क्या है सर? न्यूयॉर्क की राजधानी है वॉशिंगटन डीसी। न्यूयॉर्क की राजधानी क्या है सर? न्यूयॉर्क की राजधानी है वॉशिंगटन डीसी। तो क्या मैच गलत था? Option number C. जापान की टोक्यो है, लंदन इंग्लैंड की है, बीजिंग चाइना की है, <coughs> ठीक। न्यूयॉर्क मतलब USA, United States of America की राजधानी क्या है? यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका की राजधानी है वॉशिंगटन डीसी, न्यूयॉर्क नहीं है। क्लियर? तो ऑप्शन नंबर सी। साठ प्रतिशत लोगों ने जवाब सही दिया है भाई। थोड़ा सा गाड़ी आराम से शांतिपूर्ण तरीके से चलाइए, सही चलाइए। सबसे तेज़ जवाब दिया है समीर करण, मेहर, चंदन गुप्ता, श्याम सिंह, पिकाचू, अंशु कुमारी, श्रिया रघुवंशी, शिल्पा सिंह, up skill by A के, भाई डेली आया करो सर, नवीन नायक जी, संतोष, प्रसून कुमार, ए के दो सौ तीन, शुब्बू सहानी, मोना पोडर, कन्हैया लाल और अनुची झा जी। <coughs> चलिए अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, आराम से, आराम से, जल्दबाजी नहीं, आराम से। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है, मतलब गलत मैच है? Which of the following pair is mismatch. निम्नलिखित में से वो कौन सा पेयर है जो मिसमैच है? आराम से, टेक योर टाइम सर। आज का पेपर मुश्किल है, आज की परीक्षा ही बताएगी कि सही मायने में हम कितने तैयार हैं। <coughs> सही मायने में हम कितने तैयार हैं, आज की परीक्षा ही हमें ये निर्धारित करेगी, ये तय करेगी, ठीक। जिसे प्रश्न समझ नहीं आया सर, डेनमार्क में डैनिश बोली जाती है, नेदरलैंड्स में डच बोली जाती है, चाइना में मैड्रिन भाषा बोली जाती है और थाईलैंड में वो बोल रहा है भाषा, नहीं भाई, थाईलैंड में थाई बोली जाती है। कौन सी? थाई लैंग्वेज बोली जाती है। थाईलैंड में कौन सी भाषा? थाईलैंड में थाई लैंग्वेज आपको देखने के लिए मिल जाएगी। तो इस आधार पर सवाल का सही जवाब क्या है? ऑप्शन नंबर डी, मतलब डेनमार्क में डैनिश हो गई, ठीक। इसके अलावा डच की अगर हम बात करें, वहाँ नेदरलैंड्स, मतलब नेदरलैंड्स में डच हो गई, मैंड्रिन चाइना में हो गई। इसके अलावा अगर हम बात करें तो थाईलैंड में क्या हो गई? थाईलैंड में आपको देखने के लिए मिल जाएगी थाई लैंग्वेज। तो ऑप्शन नंबर डी सवाल का सही जवाब है। <coughs> पचास प्रतिशत लोगों ने जवाब सही दिया है, बहुत अच्छे भाई, शानदार, ज़बरदस्त। आज पंद्रह प्रश्न वाला भी देखना, मैं कह रहा हूँ कि टॉप टेन में आगा तो आज पूरे चांसेस हैं। आज का पेपर कठिन है, तो अपना जिसका नाम टॉप पचास में भी नहीं आ रहा था ना, आज प्रयास कीजिए टॉप पचास में नाम आ जाए भाई। हल्क सोच समझ कर अटेम्प्ट कीजिए। सवाल का सही जवाब क्या है? ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का सही आंसर है। ए आर, लिली और प्रमोद, इन्होंने ही केवल तीस सेकंड में जवाब दिया है, बाकी सबने उसके बाद जवाब दिया है, ठीक। उसके बाद सबने जवाब दिया है तीस सेकंड में, केवल ये तीन बच्चे थे जिन्होंने जवाब दिया। अगला सवाल, अगला सवाल है सर, Which of the following is mismatch, निम्नलिखित में से वो कौन सा है जो सही मेल नहीं खाता है? एक तरफ राजधानी लिखी है और एक तरफ लिखा है सर देश। चलिए, एंटीगुआ और Barbuda, Saint John's, Dominica, Santo Domingo, El Salvador, San Salvador और बहामास, नसाउ। <coughs> चलिए, क्या रहेगा सवाल का सही जवाब? सर ये यहाँ पे डोमिनिका लिखा है, डोमिनिका की कैपिटल सैंटो डोमिनो नहीं होगी, रुसाटा होगी। क्या होगी? रुसाटा। इसकी राजधानी आपको देखने के लिए मिल जाएगी कुछ इस प्रकार से, ठीक। इसकी राजधानी क्या मिल जाएगी सर? इसकी राजधानी आपको रुसाटा देखने के लिए मिल जाएगी। एज इट इज पूछ सकता है सवाल, ठीक। रुसाट, इसकी राजधानी क्या मिल जाएगी सर? तो इसकी राजधानी आपको रुसाट देखने के लिए मिल जाती है, ठीक। इसकी राजधानी क्या देखने के लिए मिल जाती है? तो इसकी राजधानी आपको रुसाट देखने के लिए मिल जाती है, इसकी राजधानी, इसकी कैपिटल। तो ऑप्शन नंबर बी जो है वो गलत मैच है। सवाल का सही जवाब क्या है? बी। इसकी कैपिटल यही है सर, इसकी कैपिटल भी यही है, इसकी कैपिटल भी यही है, <coughs> मगर डोमिनिका की राजधानी क्या है? रूसॉट यहाँ की राजधानी है। तो ऑप्शन नंबर बी सवाल का सही जवाब है। ज़ीरो परसेंट। क्या किसी ने अटेम्प्ट ही नहीं किया क्या भाई? किसी का नाम नहीं आया? चलो कोई दिक्कत नहीं है, इसमें सबको नंबर मिल जाएंगे फिर एक तरीके से। ऑप्शन नंबर बी सवाल का सही जवाब था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, अगले सवाल की तरफ। फिर क्वेश्चन मुश्किल है, आसान नहीं है। डिजुबूती आचार संहिता का संबंध किससे है? डिजुबूती आचार संहिता का संबंध निम्नलिखित में से किससे है? सर आज आप गुरुजी कमजोर स्टूडेंट इज्जत लेंगे, क्या लिखता है पता नहीं भाई। सर आज आप गुरुजी कमजोर स्टूडेंट की इज्जत लेंगे, ठीक है, समझ गया भाई, ठीक। नहीं नहीं ऐसा नहीं है यार, थोड़ा मुश्किल क्वेश्चन जरूरी है। <coughs> डिजुबूती कोड का संबंध किससे है sir? Conservation of Congo basin, समुद्री डकैतों के विरुद्ध अंतर्राष्ट्रीय समूह, नैतिकता का घोषणा पत्र या फिर परमाणु परीक्षण संचालन सिद्धांत। क्या रहेगा सवाल का सही जवाब सर? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ठीक। डिजुबूती कोड ऑफ कंडक्ट का संबंध किससे मिल जाएगा सर? ये जो समुद्री लुटेरे होते हैं ना, उनसे संबंध इनका देखने के लिए मिल जाएगा। <coughs> अंतर्राष्ट्रीय समुद्री संगठन के तहत ये मिल जाएगा और इसे उनतीस जनवरी 2019 को अपनाया गया था अंतर्राष्ट्रीय समुद्री संगठन के द्वारा। उनतीस जनवरी 2009 को इसे अपनाया गया था। समुद्री डकैतों के विरुद्ध अंतर्राष्ट्रीय समूह से यह संबंधित है। ऑप्शन नंबर बी इसका सही जवाब है, ठीक। यार थोड़ा सा देखिए हार्ड क्वेश्चन ज़रूरी है, क्योंकि अब ये जो बीपीएससी ट्री है ना, उसके लिए भी यहाँ पर क्वेश्चन आपको देखने के लिए मिलेंगे। ठीक, बीपीएससी ट्री 3.0 के लिए भी यहाँ पर आपको सवाल देखने के लिए मिलेंगे। तो सवाल का सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए। 2.78% लोग ऐसे हैं यार, सवाल का सही जवाब ऑप्शन नंबर बी था, मैंने ए टिक कर दिया है। 88% लोगों ने जवाब सही दिया है। ठीक, इसका सही सबका सही मानेंगे। एट्थ क्वेश्चन सबका सही है। ठीक भाई, एक बार फिर पोल लगा देता हूँ मैं इसका ताकि आपको मौका मिल जाए, गलत ना हो किसी का। एट्थ क्वेश्चन सबका सही था, ऑलमोस्ट अठासी परसेंट लोगों का सही था ये क्वेश्चन। <coughs> ऑलमोस्ट अठासी परसेंट लोगों का सही था, तो सबका ही सही था एक तरीके से देखा जाए। सवाल का सही जवाब क्या है? ऑप्शन नंबर बी क्वेश्चन का सही और सटीक आंसर था। तो एक बार फिर पोल लगा दिया है, दोबारा गलती मत करना भाई जिसने गलती करी थी। ये है ज़िंदगी, दोबारा मौका दे रही है एक बार। ठीक, सवाल का सही जवाब क्या है सर? सवाल का सही जवाब है यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी, हंड्रेड परसेंट, सौ प्रतिशत लोगों ने जवाब सही दिया है। बहुत अच्छे। पीनू, आदित्य कुमार, वर्षा कश्यप, समीर जी, लिल्ली, अभिमन्यु कुमार, सुदर्शन, ए आर, चंपू की पाठशाला, कुर्जी फ्रगे <coughs> और प्रमोद सिंह जी सिक्सटी नाइन्थ नंबर पे हैं। चलिए जी, अगला सवाल की तरफ बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ध्यान से, आराम से, पैंतालीस सेकंड दे रहा हूँ क्वेश्चन में। ठीक, मैच वन मैच टू के साथ, लिस्ट वन को लिस्ट टू से मैच करना है, लिस्ट वन को लिस्ट टू के साथ मैच करना है सर। सिरोही राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है सर? ये मणिपुर में है। ठीक, इतंकी राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है सर? ये नागालैंड में मिल जाएगा। बेतला कहाँ मिल जाएगा? झारखंड में। एक ही बचता है गुंडी राष्ट्रीय उद्यान, ये कहाँ होगा सर? तमिलनाडु में। <coughs> टाइम है ना अभी, मैंने मैच कर दिया है फिर भी। ठीक, पहले का क्या है? पहले का तीसरा है, दूसरे का पहला है, पहले का तीसरा, दूसरे का पहला, तीसरे का चौथा और चौथे का दूसरा। ठीक, क्वेश्चन नंबर नौ है, मैच मैंने कर दिया है ऑलरेडी। सवाल का सही जवाब क्या? ऑप्शन नंबर सी। मैं जवाब दे चुका था, थोड़ा समय तुम्हें मिला है इस जवाब के लिए, देखते हैं फिर भी कितने लोगों ने सवाल का जवाब सही दिया होगा। ऑप्शन नंबर सी। पैंतालीस सेकंड का समय दिया था इस क्वेश्चन को डील करने के लिए, क्योंकि थोड़ा सा बड़ा था और तुम्हें हल्का सा समय अधिक चाहिए था इस सवाल को डील करने के लिए। तो पैंतालीस सेकंड में बयालीस प्रतिशत छात्रों ने जवाब सही दिया है। शंकर कुमार, प्रमोद कुमार, लिल्ली, आदित्य जी, अजीत कुमार, मोना पोडार, सोनाली जी, वरुण कुमार, नवीन नायक, <coughs> ऐसा न्यूज़, ममता कुमारी, चंदन गुप्ता, अखिल नौ दो ग्यारह, संध्या, समीर जी, धनंजय, कीर्ति, गुंजन कश्यप, प्रसून कुमार, संतोष, बलजीत सिंह हाजीपुर, श्याम सिंह, जया और मेहर। मेहर ने 44 सेकंड लिए हैं इस सवाल का जवाब देने में। ठीक, चौवालीस सेकंड, 44 सेकंड।
चलिए जी अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं, नेक्स्ट प्रश्न की तरफ। जल्दबाजी मत करना, फिर कहूँगा बहुत ज़्यादा जल्दबाजी में गलती हो सकती है। तीस सेकंड का समय। अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का प्रथम शिखर सम्मेलन कहाँ करवाया गया था? इंटरनेशनल सौर कॉन्फ्रेंस जो करवाया गया था उसका पहला सम्मेलन कब करवाया गया था सर? ग्यारह मार्च दो हज़ार अठारह को यह करवाया गया था। कब करवाया गया था? ग्यारह मार्च दो हज़ार अठारह को। ठीक, <coughs> ग्यारह मार्च दो हज़ार अठारह को यह करवाया गया था। इसका सिक्स्थ एडिशन करवाया गया है, छठा संस्करण करवाया गया है सर, अक्टूबर नवंबर दो हज़ार तेईस में। ठीक, इंटरनेशनल सोलर अलायंस का हेडक्वार्टर मौजूद है गुरुग्राम में, गुरुग्राम में। जल्दी से कमेंट करके बताइए इसके अध्यक्ष का नाम क्या है। मैंने पढ़ाया आपको इसके अध्यक्ष का नाम क्या है। इसकी स्थापना हुई थी दो हज़ार पंद्रह, टू थाउजेंड फिफ्टीन में। कुल मिला के एक सौ बीस से अधिक कंट्रीज़ इसमें मेंबर हैं। सवाल का सही जवाब है नई दिल्ली, ऑप्शन नंबर ए। <coughs> इनके अध्यक्ष का नाम क्या है? इंटरनेशनल सोलर अलायंस। छियासठ प्रतिशत लोगों ने जवाब सही दिया है सर। ठीक, छियासठ प्रतिशत लोगों ने जवाब सही दिया है। 2015 वाले की यहाँ पर हम बात कर रहे हैं, इंटरनेशनल सोलर अलायंस की यहाँ पर हम बात कर रहे हैं। ठीक, जो पेरिस में कॉन्फ्रेंस हुई थी ना 2014 में, वहाँ पर इसके बारे में डिस्कशन किया गया था और 2015 में इसकी स्थापना की गई भारत में। इसके अध्यक्ष कौन मिल जाएंगे? अजय माथुर। ठीक, इसके अध्यक्ष कौन मिल जाएंगे? अजय माथुर। इसके बारे में डिस्कशन कहाँ हुई थी? 2014 पेरिस में जो समिट हुआ था सर, वहाँ पर इसके बारे में डिस्कशन हुई थी, वहाँ पर इसके बारे में चर्चा हुई थी। क्लियर? <coughs> तो सवाल का सही जवाब आदित्य कुमार जी, मोना, श्वेता सिंह, अखंड भारत, सिया रघुवंशी, समीर, प्रियंका, शिल्पा जी, सोनाली, मंटू ठाकुर और काजल यादव जी हैं थर्टी नाइन्थ नंबर पे। चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ सर। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल, नेक्स्ट क्वेश्चन सर, वो बोल रहा है कि पहले कौन सा नेशनल पार्क बना, फिर कौन सा नेशनल पार्क बना, फिर कौन सा नेशनल पार्क बना और फिर कौन सा नेशनल पार्क बना। चार नेशनल पार्क हैं, सबसे पहले कौन सा बना, फिर कौन सा बना, फिर कौन सा बना, इस तरीके से। साइलेंट वैली बना था उन्नीस सौ चौरासी, नाइनटीन एटी फोर में, आसान कर दिया आपके लिए। जिम कॉर्बेट, काजीरंगा, कान्हा और साइलेंट वैली। जवाब दीजिए एक बार, सबसे पहले क्या आना चाहिए? दिमाग से देखोगे तो सर सीधा आंसर आपके सामने है, अगर दिमाग से देखोगे तो सीधा आपके सामने आंसर है।
फटाफट ट्राई कीजिए, क्या रहेगा सवाल का सही जवाब। <coughs> ये बना था 1936 में, ठीक। इसके अलावा ये एक बना था इसमें से 1974 और एक बना था 1956 में। काजीरंगा बना था 1974 में, 1974 में, और ये बना था 1956 में। अगर मैं आपकी जगह होता कुछ नहीं पढ़ता सर इस क्वेश्चन में, अगर मैं आप लोगों की जगह होता कुछ नहीं पढ़ता, मैं देखता जिम कॉर्बेट है, सबसे पहले जिम कॉर्बेट बना था, इसी को हम जानते हैं आज की डेट में रामगंगा राष्ट्रीय उद्यान के नाम से। किसके नाम से? रामगंगा नेशनल पार्क के नाम से आज इसे हम जानते हैं। और इस आधार पे मैं जवाब दे देता ऑप्शन नंबर डी, बस ख़त्म कर देता सर काम। सबसे पहले कौन सा आएगा? सबसे पहले आएगा सर जिम कॉर्बेट। क्या बात है भाई साहब, आप लोगों ने भी यही दिमाग लगाया है। <coughs> हंड्रेड परसेंट लोगों ने जवाब सही दिया है, बहुत अच्छे। सौ प्रतिशत लोगों ने जवाब सही दिया है। सबसे तेज़ जवाब दिया है लिल्ली, ए आर, आदित्य, समीर करण, चंदन गुप्ता और श्याम सिंह जी। इन्होंने सही समय में जवाब दिया है, बाकी लोगों ने तीस सेकंड के बाद जवाब दिया है, ठीक। बाकी लोगों ने तीस सेकंड के बाद जवाब दिया है, आफ्टर थर्टी सेकंड। क्लियर। क्लास को लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर ज़रूर कीजिए। ये क्वेश्चन आसान है, इसका जवाब आप लोग आसानी से दे पाएंगे। इंद्रावती नेशनल पार्क भारत में कहाँ पर मौजूद है? ये आसान सा क्वेश्चन है सर, इसमें दिक्कत नहीं होगी। इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान, इंद्रावती नेशनल पार्क जो है वो कहाँ पर मौजूद है? चलिए जी फटाफट जवाब देने की कोशिश कीजिए। <coughs> थोड़ा सा दिमाग लगाने की ज़रूरत है सर, हर चीज़ में अगर आप थोड़ा थोड़ा दिमाग लगाएंगे ना तो काम बन जाएगा। सवाल है इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है? बेसिक सा सवाल है सर। क्या रहेगा सवाल का सही जवाब? तो छत्तीसगढ़ यहाँ पर इस क्वेश्चन का सही और सटीक आंसर आपको देखने के लिए मिल जाएगा, ठीक। ये इंद्रावती नदी के किनारे पर मौजूद है, इसीलिए इसका नाम इंद्रावती नेशनल पार्क आपको देखने के लिए मिल जाता है, ठीक। सवाल का सही जवाब क्या है सर? सवाल का सही जवाब छत्तीसगढ़ है। क्यों है इसका नाम इंद्रावती नेशनल पार्क? क्योंकि क्योंकि ये इंद्रावती नदी के किनारे पर मौजूद है, इंद्रावती रिवर के पास में मौजूद है, इसीलिए इसका नाम हमें देखने के लिए मिल जाता है इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान। क्या देखने के लिए मिल जाता है? इंद्रावती नेशनल पार्क। तो सवाल का सही जवाब क्या है? ऑप्शन नंबर सी छत्तीसगढ़ इस क्वेश्चन का सही और सटीक आंसर है। <coughs> 97% लोगों ने जवाब सही दिया, बहुत बढ़िया। 97% में से 70 लोगों का नाम आया है भाई। Aditya ji, Sameer, A R, Lilly, Varsha Kashyap, Seenu, Mona, Pramod Kumar, Shyam Singh, Siya Raghuvanshi, Pikachu, Jai Singh, Swati Prajapati, Mehar Akhand Bharat, Baljeet, Anuchi Jha, Mantu Thakur, Sudarshan, Priyanka Kumari, Nitish Yadav, Sonu Gupta, Jaya Jaya Rai, Priyanka, Shilpa Singh, Shambhu Sahani, Shubhu Sahani, S R news, Abhimanyu, Rupa Gupta, Harshit, Santosh, Kirti Tiwari, Chanchal Kumari, Chandan Gupta, Anurag, अनुरागिनी प्रिया, शंकर कुमार, अंशु कुमारी, सानिया रानी, सत्यप्रकाश, संध्या, अलीशा खुशवा, सोनाली कुमारी, प्रवेश अंसारी, चंपू की पाठशाला, नवीन नायक, अनुराग भरद्वाज, अमन आर्यन, ममता यादव, धनंजय शर्मा, स्वेकर संस्कृतन, game prince, Ratna Sharma, Prasoon Kumar, Khushi Singh, Johan Kumar, Priyanka Singh, Vinita Kumari, upskill by A K, Sanjeev Kumar, Ravi Kumar Sharma, Anu Mondal, Anu Mandal, Karishma Kumari, Abhinandan Tiwari, Kajal Yadav, Amit Kumar, Deepshikha, Ranjana, Akhil Naudogara, R N college, Nishu और नागा सोनू। इससे आपको ये पता चल जाता है कि भाई हमारा नाम आ रहा है लिस्ट में, ठीक। इससे वो एक हिम्मत बन जाती है कि भाई मेरा नाम भी लिस्ट में आ रहा है तो मैं प्रयास करूंगा और जवाब दूंगा। आप चलिए, 45 सेकंड का समय दिया है, नीचे कर दिया है। सवाल है लिस्ट वन को लिस्ट टू के साथ मैच करना है, ध्यान से मैच कीजिए सर। लिस्ट वन को लिस्ट टू के साथ मैच कीजिए। लिस्ट वन ये रही, लिस्ट टू ये रही। <coughs> चलिए जी, क्या रहेगा सवाल का सही जवाब? आराम से मैच कीजिए। नाम अगर आप देखेंगे तो सर यहाँ पर पाँच हैं और यहाँ पर ये चार आपको देखने के लिए मिल रहे हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें सिमलीपाल राष्ट्रीय उद्यान, भाई साहब उड़ीसा में मिल जाएगा। इसके बाद अगर हम देखें कोल्ड डेजर्ट, दो मिला ले, ये हिमाचल प्रदेश में मिल जाएगा। तो पहले का क्या है सर? पहले का चार है और चौथे का क्या है सर? एक है। देखते हैं सर ऐसे कौन कौन से ऑप्शन है। ऐसे दो ऑप्शन है सर, सी और डी दोनों ही ऐसे हैं। उसके बाद आता है सर दिहांग बांग, कहाँ मौजूद है सर? दिहांग दिबांग अरुणाचल प्रदेश में मौजूद है। तो भाई साहब दूसरे का सी है। इस आधार पर सवाल का सही जवाब क्या मिल जाएगा सर? ऑप्शन नंबर डी, ठीक। <coughs> इस आधार पर सवाल का सही जवाब क्या मिल जाएगा सर? सवाल का सही जवाब मिल जाएगा ऑप्शन नंबर डी। क्लियर। दूसरे का यहां पर सी हो जाएगा। और नौकरेक की अगर हम बात करें तो नौकरेक कहां पर है सर? नौकरेक आपको देखने के लिए मिल जाएगा यहां पर मेघालय में। नहीं आया, दिक्कत हो रही है तो ये देख लो भाई, सिंपलीपाल, एस से सिंपलीपाल, ओ से उड़ीसा मैच हो गया। इसके अलावा डी से दिबांग अरुणाचल प्रदेश मैच हो गया। उसके बाद एन से नौकरेक कहाँ मैच हो गया? एम से मेघालय पे। इसके अलावा कोल्ड डेजर्ट, सी से कोल्ड डेजर्ट कहाँ मैच हो गया? हिमाचल प्रदेश, ठीक। इस तरीके से मैच हो गए। तो सवाल का सही जवाब ऑप्शन नंबर डी है। 45 सेकंड का समय मैंने दिया था, देखते हैं कितने लोगों ने जवाब सही दिया है। <coughs> थोड़ा सा मुश्किल बनाने का प्रयास किया है सर। विजय गुप्ता जी नाम आता है सर, सबका आता है, ठीक। अच्छे क्वेश्चन है सर, ऐसे ही लाइए जी, बिल्कुल ठीक। थोड़ा सा मुश्किल लाने का प्रयास किया आज सवाल। सवाल का सही जवाब आदित्य कुमार, श्याम सिंह, शीनू, ए आर, प्रियंका कुमारी, समीर, दीपशिखा, नवीन नायक, शिया रघुवंशी, राहुल राज और राहुल कुमार अड़तीसवें नंबर पे हैं ये, ठीक। <coughs> विजय जी सबका नाम आता है सर, अगर आप तीस सेकंड में जवाब देंगे कैपिटल लेटर में आपका नाम ज़रूर आएगा।
अगला सवाल सर, निम्नलिखित में से कौन सा पेयर मैच नहीं होता है? मैंने क्वेश्चन पढ़ दिया है, करिए try. Which of the following is mismatch? निम्नलिखित में से वो कौन सा है जो मिसमैच होता है? विलायत खान, अल्लाह रखा। अल्लाह रखा जी को पद्मश्री दिया गया था 1977 में। क्या दिया गया था? पद्मश्री। कौन से ईयर में? 1977 में इन्हें पद्मश्री दिया गया था। ठीक, क्या रहेगा सवाल का सही जवाब? अल्लाह रखा आपने देख लिया। हरिप्रसाद जी को उन्नीस सौ बानवे में पद्म भूषण और सन 2000 में पद्म विभूषण। 1992 में पद्म भूषण और 2000 में पद्म विभूषण। ठीक, ये भी याद रखना भाई, आते हैं ये भी। इसके अलावा सवाल के सही जवाब की अगर हम बात करें तो सर अमजद अली खान सवाल का सही जवाब है, सरोद वादक हैं। ये गलत मैच होता है। अमजद अली खान का संबंध सरोद वाद्य यंत्र से है। किससे है? सरोद वाद्य यंत्र, सरोद म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट से है। और इस आधार पे सवाल का सही जवाब क्या है? ऑप्शन नंबर डी। 56% लोगों ने जवाब जो है वो सही दिया है। ठीक, 56% लोगों ने जवाब सही दिया है और सबसे तेज़ जवाब दिया है लिली जी, जय सिंह, अमन आर्यन, अखंड भारत, सुदर्शन, मेहर, मोना, संतोष, जया, पिकाचू और 25वें नंबर पे है मंटू ठाकुर। आज भाई क्वेश्चनों का लेवल अच्छा है तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए सर। सर पखवाज क्या होता है? एक इंस्ट्रूमेंट होता है, ठीक, ऐसा कुछ बड़ा करके इंस्ट्रूमेंट होता है, मेरे ख्याल से तार होती है उसमें भी, वो पखवाज वाद्य यंत्र कहता है उसे। <coughs> अगला सवाल, ध्यान से सर, जल्दबाजी मत करना, गलती होने के चांसेस ज़्यादा हैं। प्रसिद्ध पुस्तक कामयानी के लेखक कौन है? प्रसिद्ध पुस्तक है, एक किताब है, पुस्तक का नाम है कामयानी। इसकी रचना वर्ष 1936 में की गई थी। एक प्रसिद्ध पुस्तक है, पुस्तक का नाम है कामयानी। इस पुस्तक की रचना की गई थी वर्ष 1936 में, 1936 में। सवाल यहाँ पर यह है, ये पुस्तक किसके द्वारा आपको लिखी हुई मिल जाएगी? क्लास को लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर ज़रूर कीजिए भाई सब दोस्तों के साथ। ठीक, आप देखेंगे सुबह सवा दस से आपके साथ आपके साथ जुड़ा हुआ हूँ मैं, लगभग मेरी चौथी क्लास है, इसके बाद शाम को भी क्लास है, मगर मैं पूरी कोशिश करता हूँ कि एनर्जी वही बनी रहे आप लोगों के सामने। तो आपका भी फ़र्ज़ बनता है ज़्यादा से ज़्यादा प्यार लुटाने का, बरसाने का। ठीक, सवाल का सही जवाब जयशंकर प्रसाद यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा। ये रचना 1936, 1936 की आपको देखने के लिए मिल जाएगी। ऑप्शन नंबर सी सवाल का सही जवाब है जयशंकर प्रसाद। इस क्वेश्चन का सही और सटीक आंसर आपको देखने के लिए मिलेगा।
<coughs> 91% लोगों ने, चलो भाई ट्रैक पे आ गई गाड़ी, एक तरीके से देखा जाए तो ट्रैक पे आ गई गाड़ी फिर से। और A R Lily ji, Chandan Gupta, Khushi Singh, Pikachu, Pramod Kumar, Akhand Bharat, Rupa Gupta, Shyam Singh, Siya Raghuvanshi, ये टॉप टेन स्टूडेंट हैं। पचपनवें नंबर पे हैं रत्ना शर्मा। ए के नौ दो ग्यारह हैं हमारे चौवनवें नंबर पे। अगला सवाल, हॉर्नबिल फेस्टिवल कितने दिनों तक मनाया जाता है? ये फेस्टिवल सालाना नागालैंड में मनाया जाता है भाई साहब। कहाँ? नागालैंड में मनाते हैं दिसंबर के महीने में। पूछा गया था एसएससी सीजीएल में इस तरीके से। हॉर्नबिल फेस्टिवल सालाना कितने दिन तक चलने वाला पर्व है? आसान क्वेश्चन है सर, इसमें ज़्यादा नंबर होने चाहिए। आज मेरे सही हो रहे हैं ज़्यादा, बहुत अच्छे विनीता जी। देखिए मैं कोशिश मेरी, मेरा प्रयास ये नहीं होता कि मैं आपसे आंसर टिक करवा लूँ, मेरा प्रयास होता है कि मुझसे संबंधित जो भी आपको एक्सप्लेनेशन दी जा सकती है वो ज़रूर प्रोवाइड कराऊँ। ठीक, नागालैंड हॉर्नबिल इसका नाम रखा गया है एक पक्षी के ऊपर जो कि पौराणिक गाथाओं में या पौराणिक किताबों में यहाँ पर देखने के लिए मिल जाता है नागालैंड में। ठीक, सवाल का सही जवाब क्या है? ऑप्शन नंबर डी सवाल का सही जवाब है। एक दिसंबर से लेकर दस दिसंबर तक मनाया जाता है। एक दिसंबर से लेकर दस दिसंबर तक ये फेस्टिवल जो है सेलिब्रेट किया जाता है। Option number D. 67% लोगों ने जवाब सही दिया है। अब देखिए <coughs> जिन्होंने गलत दिया है वो अगली बार सही दे पाएंगे, तो उनको ये फ़ायदा होता है यहाँ से। ठीक, ऑप्शन नंबर डी सवाल का सही जवाब है 67% लोग। आदित्य कुमार, लिल्ली, पिकाचू, मोना जी, चंदन गुप्ता, ममता यादव, शिल्पा सिंह, बलजीत सिंह, खुशी, सोनू गुप्ता और थर्टी नाइन्थ नंबर पे हैं नवीन नायक। विनीता कुमारी भी हैं लिस्ट में अभी भी। अगले सवाल की तरफ चलते हैं सर, नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला सवाल कहता है कि फाइव डेज योशंग फेस्टिवल किस राज्य में मनाया जाता है? सर ये योशंग फेस्टिवल मनाया जाता है होली वाले मंथ में, मतलब मार्च के महीने मनाया जाता है, होली के साथ ही मनाया जाता है ये फेस्टिवल। कितने दिन चलता है सर? पाँच दिन लंबा चलने वाला पर्व है, फाइव डेज लॉन्ग फेस्टिवल है। असम, मेघालय, मणिपुर या फिर मिजोरम। चलिए <coughs> पाँच दिन लंबा चलने वाला पर्व है, पाँच दिन, फाइव डेज। कब मनाया जाता है? मार्च के महीने में, होली के आसपास ही मनाया जाता है सर। भारत के किस राज्य में? ऑप्शन में असम, मेघालय, मणिपुर या फिर मिजोरम। आज की ही करंट अफेयर की खबर है, असम ने नींबू को, कीजू नींबू मिल जाएगा, मगर नींबू, नींबू मतलब लेमन को, लेमन को अपना स्टेट फ्रूट घोषित कर दिया है, राज्य फल। लेमन को अपना स्टेट फ्रूट घोषित कर दिया है, राज्य फल घोषित कर दिया है। बताइए बिहार का राज्य फल कौन सा है? बिहार का राज्य फल कौन सा है, राज्य फ्रूट कौन सा आपको देखने के लिए मिल जाता है? सवाल का सही जवाब मणिपुर है। <coughs> सवाल का सही जवाब क्या है? Manipur, option number C.
सत्रह प्रतिशत लोगों ने जवाब सही दिया है केवल सर, ठीक। सेवनटीन परसेंट लोगों ने सवाल का सही जवाब दिया है। सवाल का जवाब क्या है? मणिपुर। होली के महीने में मार्च में ऑलमोस्ट होली के आसपास ही मनाया जाता है, ठीक है। होली के आसपास ही ऑलमोस्ट जो है ये मनाया जाता है। क्लियर है जी? आशा करूंगा पॉइंट क्लियर हो गया है, कहीं किसी प्रकार की कोई दिक्कत होगी नहीं। बिहार का कौन सा मिल जाएगा भाई साहब? बिहार का स्टेट फ्रूट कौन सा आपको देखने के लिए मिल जाएगा? बिहार का स्टेट फ्रूट चीकू तो विराट कोहली है जी, अनुरागनी प्रिया जी, ठीक। चीकू तो विराट कोहली है। स्टेट फ्रूट, बिहार का स्टेट फ्रूट भाई, स्टेट नहीं बोल रहा हूँ, स्टेट बोल रहा हूँ भाई, राज्य फल। कहीं बोलो अच्छा रोड पे बिकने वाला फल, सारे बिक रहे हैं सर। सवाल का सही जवाब क्या है? सवाल में वर्षा कश्यप, लिल्ली, आदित्य कुमार, चंदन गुप्ता और मेहर, ये छात्र छात्राएं हैं जो मौजूद हैं। अगले सवाल की तरफ बढ़े हैं सर। नेक्स्ट क्वेश्चन, पंडित भीमसेन जोशी का संबंध निम्नलिखित में से किस घराने से है, किस स्कूल से है? पंडित भीमसेन जोशी का संबंध किस घराने से है, किससे यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा? पद्मश्री, पद्म भूषण और पद्म विभूषण तीनों दिए गए हैं सर, ठीक। पद्मश्री, पद्म भूषण, पद्म विभूषण, भारत रत्न सारे दिए गए हैं, ठीक। क्या सर? तो यहाँ मिल जाएगा आपको भारत रत्न, यहाँ मिल जाएगा पद्म विभूषण, यहाँ आपको मिल जाएगा पद्म भूषण, यहाँ आपको मिल जाएगा पद्मश्री। कौन सा मिल जाएगा? पद्मश्री, ठीक। <coughs> बिहार के बिहार के चार लोगों को इस बार पद्मश्री दिया गया ना भाई, चार लोगों को पद्मश्री दिया गया। नाम बताइए एक बार जरा। पद्मश्री दिया गया है, नाम बताइए फटाफट से जरा। राम के नाम से अशोक पासवान को शांति, यही ट्रिक पड़ी थी ना भाई। शांति देवी, पासवान, ये पासवान ही नाम था, अशोक कुमार और राम कुमार। ठीक, राम कुमार, अशोक कुमार, पासवान और शांति देवी, तान चार लोग थे ना, प्लीज़ याद रखना भाई। ठीक, काम चल जाएगा। पटियाला घराना, ध्रुपद, किराना घराना या फिर मेवाती घराना, तो इनका संबंध मिल जाएगा सर किराना घराने से। ठीक, किससे मिल जाएगा? किराना घराने से। हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत से संबंधित ये आपको देखने के लिए मिल जाएंगे पंडित भीमसेन जोशी जी। इंपॉर्टेंट है सर, पंद्रह प्रतिशत लोगों ने जवाब सही दिया है। किराना घराने से संबंधित हैं ये। दो हज़ार आठ में इन्हें दिया गया है भारत रत्न। ठीक, अशोक पासवान, सीता देवी, चार लोग मिल जाएंगे। कर्पूरी ठाकुर जी को भारत रत्न। ठीक, <coughs> राम के नाम से अशोक पासवान को शांति, तो एक राम कुमार, अशोक कुमार, पासवान, पासवान नाम का व्यक्ति है और शांति देवी, चार लोगों को दिया गया है क्या? चार लोगों को दिया गया है पद्मश्री। ठीक, घराने बहुत परेशान करते हैं सर, घराने का टॉपिक करवा देता हूँ एक पूरा का पूरा। ठीक, सवाल का सही जवाब क्या है? किराना घराना। अखंड भारत, वर्षा कश्यप, हर्षित जी, अभिनंदन तिवारी, प्रिया सिंह, अलीशा खुशवा, ये वो बच्चे हैं जिन्होंने जवाब सही दिया है। अगले सवाल की तरफ चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन। जल्दबाजी मत करना, आराम से आओ जरा, थोड़ा सा हल्के हाथों से। Consider the following statement, match करना है सर कि कौन सा कहाँ मैच हो रहा है। ये तो देखो भाई यही मैच हो रहा है नागालैंड में। कंबाला कहाँ मैच हो जाएगा सर? कर्नाटका में होगा क्या? ठीक, चिकालो कहाँ हो जाएगा? गोवा में हो जाएगा ये। जलीकुट्टी कहाँ है? यहीं हो रहा है मैच। <coughs> उपयुक्त में से कौन सा मिस मैच है? तो ए और सी मिस मैच है ना। ये कहाँ मैच होगा? ये मैच होगा सर गोवा पे। और कंबाला कहाँ मैच होगा? कंबाला मैच होगा कर्नाटका पे। वो मूवी आई थी ना कंटारा, उसमें दिखाया था ना कंबाला। तो ऑप्शन नंबर सी सवाल का सही जवाब है, ए और सी। बाकी तमिलनाडु सही मैच था, हॉर्नबिल भी सही मैच था। इसमें देखते हैं कितने लोगों ने जवाब सही दिया होगा। जिसने यहाँ से दिया है उसने सही, जिसने यहाँ से दिया, कह रहे यार आत्मा कह रही है, तेरे भाई की आत्मा कह रही है, दिल कह रहा है तेरे भाई का कि मान नमान बी होगा, मान नमान बी होगा भाई। जिसकी ये आत्मा कह रही थी ना, तो आत्मा की मत सुनो, अंतरात्मा की सुनो भाई। ठीक, आत्मा की मत सुनो, अंतरात्मा की। वो कह रहा है कौन सा मिसमैच है। ठीक, तो मिसमैच कौन कौन सा था? कंबाला कर्नाटका में होता है, मैं इसको हटा देता हूँ यार यहाँ से। चिकालू गोवा में है, कंबाला कर्नाटका में है, ये मिसमैच था। हॉर्नबिल सही मैच था और जलीकुट्टी भी सही मैच था। तो सवाल का सही जवाब क्या है? सवाल का सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए और सी। ये लो।
<coughs> पचास प्रतिशत लोगों ने जवाब सही दिया, बहुत अच्छे। कितने लोगों ने? पचास प्रतिशत लोगों ने सवाल का जो है जवाब सही दिया, मतलब ठीक ठाक ट्राई किया है सर, ठीक ठाक अटेम्प्ट किया है। सर मेरे पास दिल दिमाग कुछ नहीं है, आपके पास अंतरात्मा है। ठीक, चलिए कोई दिक्कत नहीं है। पचास प्रतिशत में देख लो भाई, अरविंद कुमार और प्रियांशी सेन, इन दोनों ने ही टाइम पे जवाब दिया है, बाकी किसी ने टाइम पे जवाब नहीं दिया है। चलिए अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, काशी विश्वनाथ मंदिर किस नदी के किनारे पर मौजूद है? इसका जवाब सही आएगा भाई तुम्हारा, आराम से देना, जल्दबाजी मत करना। काशी विश्वनाथ मंदिर का आधुनिक जो मॉडर्न काशी विश्वनाथ मंदिर मिलता है उसे बनवाया गया था अहिल्याबाई, अहिल्याबाई होलकर के द्वारा। किन के द्वारा? अहिल्याबाई होलकर के द्वारा। मॉडर्न स्वरूप आपको देखने के लिए मिल जाता है कि अहिल्याबाई होलकर रानी थी। कहाँ की रानी? इंदौर की रानी, इंदौर की रानी। सवाल का सही जवाब गंगा नदी है, option number A. Kashi Vishwanath मंदिर कहाँ पर है सर? न्यूज़ में है, करंट अफेयर की, उत्तर प्रदेश में मौजूद है, यूपी में है। <coughs> करंट अफेयर की न्यूज़ से क्वेश्चन है सर। सौ प्रतिशत लोग, बहुत बढ़िया, वेल डन, ज़बरदस्त। हंड्रेड परसेंट लोगों ने जवाब सही दिया है। सेवेंटी थ्री लोगों का नाम है, आदित्य, ए आर, अभिनंदन, अमन, अमन आर्यन, खुशी, वर्षा कश्यप, मोना, चंदन, रूपा गुप्ता, प्रमोद कुमार, अरविंद कुमार सेवेंटी थ्री पे हैं, मंटू ठाकुर हैं भाई, पीनू भी हैं, विनीता कुमारी, धनंजय, राहुल कुमार, बलजीत, नखिल नौ दो ग्यारह, कॉलेज, ठीक सही, सब बच्चे हैं भाई, काफ़ी सारे हैं। अब देखिए इनका नाम भी आता है भाई, जिसका नहीं आ रहा आप देख सकते हो इनका भी नाम आ रहा है, ऐसा नहीं है कोई पहला दर्ज है इनका नाम, आपके सामने ही दर्ज हो रहा है। अगला सवाल है, किस राज्य में अराकू कॉफ़ी और काली मिर्च को जैविक प्रमाण पत्र दिया गया है, जीआई टैग दिया गया है भाई, ठीक, ऑर्गेनिक सर्टिफिकेट, जीआई टैग नहीं, इन्हें ऑर्गेनिक सर्टिफिकेट दिया गया है। ब्लैक पेपर को और अराकू कॉफ़ी को, अराकू कॉफ़ी और ब्लैक पेपर को क्या दिया गया है? ऑर्गेनिक टैग दिया गया है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है यार, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है सर। आज ऐसा है कंपटीशन, मतलब नेक टू नेक कंपटीशन होगा सर आज। आज ये है कि मतलब गमछा वमछा सब खुल के इधर उधर पड़ा होगा। इससे आपको ये समझ आएगा कि भाई साहब सुबह भी आना है, शाम को भी आना है। जो ये सोचता है यार शाम को जाके काम चल जाएगा, उसको ये सोचना पड़ेगा कि यार सुबह भी आना पड़ेगा। जो ये सोचता है केवल सुबह आके काम चल जाएगा, उसको ये समझ आएगा नहीं यार शाम को भी आना पड़ेगा। सवाल का सही जवाब है सर आंध्र प्रदेश। क्लियर। सवाल का सही जवाब क्या है? सवाल का सही जवाब है Andhra Pradesh, option number C. Clear. Organic certificate दिया गया है, ऑप्शन नंबर सी सवाल का सही जवाब है। सीधे आ सकता है क्वेश्चन एग्जाम में।
<coughs> तेईस परसेंट लोगों ने सही दिया है। प्रमोद कुमार, जयसिंह, अभिमन्यु, वर्षा, चंदन गुप्ता, रूपा गुप्ता, कुर्जे फ्रगे और पीनू। अगला सवाल, नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस स्थान को सितार और सूरबहार संगीत के इमाद खान घराने के लिए जाना जाता है? आज मैंने पढ़ाया सर आगरा फोर्ट के बारे में। किसके बारे में? आगरा फोर्ट के बारे में। आगरा फोर्ट का निर्माण करवाया गया था सोलहवीं से लेकर अठारहवीं शताब्दी तक। अकबर से लेके औरंगजेब ने इसका निर्माण करवाया था। अकबर से लेके औरंगजेब ने इसका निर्माण करवाया था। इसमें एक अष्टकोणीय मीनार भी मौजूद है। खास महल, शीश महल, नागिन मस्जिद, अष्टकोणीय मीनार, ये सब चीज़ें इसमें मौजूद हैं। सवाल का सही जवाब क्या रहेगा सर? दे दिया है सवाल का सही जवाब वैसे तो मैंने, सवाल का सही जवाब वैसे मैंने दे दिया है। आगरा की स्थापना किसने करवाई थी? सिकंदर लोदी ने। आगरा की स्थापना करवाई गई थी सिकंदर लोदी के द्वारा। वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स पढ़ाते हुए आज कवर किया है ये। सवाल का सही जवाब क्या है सर? आगरा सवाल का सही जवाब है। <coughs> सोलह प्रतिशत लोगों ने सही दिया है। ठीक, आज भाई साहब मज़ा सा आ रहा है थोड़ा सा, क्योंकि ये सौ प्रतिशत, नब्बे प्रतिशत, इक्यानवे प्रतिशत तो मैंने थोड़ा सा प्रयास किया है कि हल्के से क्वेश्चन और मजबूत किए जाएं। देखो यार, धीरे धीरे करके तुम्हारा भी काम मजबूत होगा ना ऐसे। अब सेम प्रकार के ट्रैक पर दौड़ते रहोगे, आदत हो जाएगी दौड़ने की, और वहाँ तुम अव्वल ही आओगे, डेली अव्वल आओगे। मगर जहाँ तुम्हारा ट्रैक बदला जाएगा वहाँ तुम्हें दौड़ने में थोड़ी सी समस्या आएगी, क्योंकि तुम्हें पता नहीं कहाँ गड्ढा है, कहाँ कुछ ऊंचाई है, कहाँ ज़मीन नीचे है। तो इससे ये फ़ायदा होता है कभी हल्के से क्वेश्चन का लेवल बदलने से। आदित्य कुमार, अखंड भारत और मोना पोडार, ये तीन छात्र छात्राओं ने जवाब सही दिया है। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से किसने शंभू महाराज को हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत की शिक्षा दी थी? शंभू महाराज को शास्त्रीय संगीत की शिक्षा देने वाले, इन्हें पद्मश्री दिया गया था 1958 में। शंभू महाराज को क्या दिया गया था सर? इन्हें पद्मश्री दिया गया था। कब दिया गया था सर पद्मश्री? 1958 में इन्हें पद्मश्री से सम्मानित किया गया था। नाथू खान, रहमुद्दीन खान, सुजान खान या फिर अब्दुल करीम खान? क्या रहेगा जी सवाल का सही जवाब? शंभू महाराज को शास्त्रीय संगीत की तालीम देने वाले कौन मिल जाएंगे? तो इन्हें तालीम दी गई थी रहमुद्दीन खान के द्वारा। ऑप्शन नंबर बी सवाल का सही जवाब है। अवार्ड मैंने ढूंढे इनसे संबंधित, एक ही अवार्ड मुझे मिला। संबंध किससे है इनका? क्लासिकल संगीत, शास्त्रीय संगीत से संबंध है। अवार्ड मुझे एक ही देखने के लिए मिला पद्मश्री, तो मैं वही लेकर आया। देखो यार, आपको ना कभी कभार ऐसा लगता है Chetan Sir तो आ जाते हैं मुँह उठा के बोले बी आंसर है। भाई केवल एक इस क्लास के ना डेढ़ घंटे काम करता हूँ मैं, करंट अफेयर के लिए ढाई घंटे काम करता हूँ, चार घंटे, लगभग पाँच से छः घंटे क्लास है, दस घंटे, तीन घंटे डेली ट्रैवल कर रहा हूँ, तेरह घंटे, एक आधा घंटा खाने के लिए चौदह घंटे। तो आप समझ सकते हो कि मैं मेरी फैमिली को कितना टाइम दे रहा हूँ। छः घंटे के आसपास सो रहा हूँ, रात को पढ़कर सोया हूँ एक बजे, ठीक है, वो भारत के विभाजन के पीछे किस, कौन कितना जिम्मेदार है वो पढ़ रहा हूँ आजकल। तो लगभग एक घंटा पढ़ के सोया हूँ, डेढ़ बजे के आसपास लगभग लगभग सोया हूँ मैं, ठीक। तो इसके पीछे बहुत काम करना पड़ता है। मैं एक एक अवार्ड खोजता हूँ कि यार ये पूछ सकता है, ये पूछ सकता है, क्या ऐसे पूछ सकता है, ऐसे पूछ सकता है, तब जाकर आपके सामने आता हूँ, ठीक। 77% लोगों ने जवाब सही दिया है। अभिनंदन तिवारी, आदित्य जी, ए आर शंकर कुमार, लिल्ली, शिया रघुवंशी, रूपा गुप्ता, समीर सान्या, अंशु कुमारी और शक्ति कुमार। अगला सवाल, नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन परमवीर चक्र विजेता नहीं है? चलिए जी जवाब दीजिए सर। कैप्टन विक्रम बत्रा जी की जो मदर थी, उनकी माता जी, उनकी 77 वर्ष की आयु में मृत्यु हो गई है दो दिन पहले, ठीक है। मेरे ख्याल से आप लोगों ने भी देखी होगी वो पोस्ट। निम्नलिखित में से वो कौन है जिन्हें परमवीर चक्र नहीं दिया गया? आज तक कुल मिला के कितने लोगों को परमवीर चक्र दिया गया है? तो आज तक कुल मिला के 21 लोगों को परमवीर चक्र दिया गया है, ठीक। <coughs> मनोज कुमार जी को ये 1999 में दिया गया था। मनोज कुमार जी, संजय कुमार जी और योगेंद्र कुमार जी, तीनों को ही, संजय कुमार जी, मनोज कुमार जी और योगेंद्र कुमार जी, इन तीनों को ही ये 1999 में दिया गया था परमवीर चक्र। 21 वीरों को आज तक दिया गया है, 21 वीरों को आज तक दिया गया है। नीरज कुमार सिंह जी को इस पुरस्कार से सम्मानित नहीं किया गया। One of the finest question है sir, one of the finest question है सर, ठीक, क्लियर। सोमनाथ शर्मा जी पहले, बहुत बढ़िया। तो इन तीनों को कब दिया गया? संजय कुमार जी को, मनोज कुमार जी को और योगेंद्र सिंह जी को, इन्हें 1999 में दिया गया था। आज तक 21 लोगों को परमवीर चक्र से सम्मानित किया गया है। नीरज कुमार सिंह साहब को इस पुरस्कार से सम्मानित नहीं किया गया है। रूपा जी, प्रियांशी सेन, अनुरागनी, स्वाति जी, नीतीश यादव, ये पांच छात्र छात्राएं हैं जिन्होंने जवाब सही दिया है। और हम पहुंच गए हैं सर अंतिम सवाल की तरफ। कू के संस्थापक कौन है सर? चलिए, कू एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जैसा मिल जाएगा, इसके फाउंडर कौन है? चलिए, कू एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जैसा मिल जाएगा, इसके संस्थापक कौन है? सवाल यहाँ। चलिए जी, कू के संस्थापक कौन है? 2020 के आसपास फॉर्मेशन मिल जाती है। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जैसा आपको देखने के लिए मिल जाएगा। आ, अमर प्रेम राधाकृष्ण और मयंक विदवक विदवक्ता, इन दोनों के द्वारा इसकी स्थापना की गई। ऑप्शन नंबर सी सवाल का सही जवाब है, ये रहा। 96 है, क्या बात है भाई साहब, ये पता है कू, वो जो चिड़िया का सिंबल बना हुआ है कू पे, है ना। चलिए जी, अब इस सवाल का सही जवाब तो सबने लगभग छियानवे प्रतिशत लोगों ने दिया है। ये होमवर्क के रूप में रखना। Dashrath Manjhi famous mountain man born in, Dashrath Manjhi ji का जन्म कहाँ पर हुआ था? माउंटेन मैन, ठीक। ये आज का होमवर्क है और ये यहाँ पर देख लीजिए भाई तुम्हारा रिजल्ट।
आज टॉप किया है आदित्य कुमार ने। आदित्य कुमार कल शायद सेकंड या थर्ड नंबर पे थे, सेकंड नंबर पे लिली हैं, कंटिन्यूसली टॉप कर रही हैं। मेहर जी थर्ड नंबर पे हैं, रूपा गुप्ता फोर्थ। आदित्य कुमार ने 18 क्वेश्चन अटेम्प्ट किए, 15 सही हैं। देखो मैंने क्या बोला था, सोचो मैं तुमसे कितना ज़्यादा कनेक्टेड हूँ या मैं कितना ज़्यादा जज कर पा रहा हूँ तुम लोगों को। मैंने क्या बोला था कि 15 नंबर वाला टॉप कर लेगा। क्लास शुरू से उठाकर देख लेना, मैंने बोला था कि 15 नंबर वाला टॉप कर लेगा, आपके सामने की बात है सर। और ऐसा नहीं है कि तुक्का भेड़ रहे हैं भाई साहब ये 15 वाला टॉप कर लेगा, मैं कोई गणित लगा के आया था। सोच रहे हो मैं कितनी ज़्यादा साइकोलॉजिकल तुम्हारे साथ जुड़ा हुआ हूँ, इससे मुझे इतना तक समझ आ रहा है, ठीक। तो 15 क्वेश्चन ठीक जवाब दिए हैं किसने, आदित्य कुमार ने 18 में से टॉप किया इन्होंने। लिली जी ने 23 अटेम्प्ट किए थे और 14 जवाब सही दिए हैं। मेहर ने 20 अटेम्प्ट किए थे, 14 जवाब सही दिए हैं। रूपा गुप्ता जी ने 10, 13 जवाब सही दिए हैं। समीर जी ने 21, 13 जवाब सही दिए हैं। 18 में से मोना जी ने 12 जवाब सही दिए हैं। चंदन जी ने 17 में से 12 जवाब सही दिए हैं। सैम सिंह जी ने, श्याम सिंह जी ने 15 में से 11, शिया रघुवंशी जी ने 9 में से 11, कुर्जे फ्रगे ने 17 में से 11, <coughs> ग्यारहवें नंबर पर Priyanka ji, S R news, A R, Alisha Kushwaha, Akhand Bharat, Pramod Kumar, Varsha Kashyap, Abhinandan ji, Pikachu, Jai Singh, Naveen Nayak, Deepshikha, Kirti Tiwari, Sandhya, Abhinandan, Abhimanyu Kumar, Sonali Kumar, Nitish Yadav, Priyanka Kumari, Jaya Rai, Aman Aryan ji, A K दो सौ तीन, राहुल राज, संतोष, प्रसून कुमार, अनुची झा, मैथिली ब्राह्मण, शंकर कुमार, बलजीत सिंह, हाजीपुर वैशाली, ममता यादव, शिल्पा सिंह, सुदर्शन, अंशु कुमारी जी, अखिल नौ दो ग्यारह, अरविंद कुमार, खुशी सिंह, शीनू, कन्हैया लाल, शक्ति कुमार, अनुरागनी प्रिया, पीनू, काजल यादव। ये 50 टॉप 50 बच्चे हैं, टॉप 50 बच्चों के नाम ये आपने देख लिए हैं। इसके अलावा 126 नंबर पे हैं जानवी जी, नए ज्वाइन किया था इन्होंने, एक क्वेश्चन अटेम्प्ट किया है और वो भी गलत है, ठीक, कोई दिक्कत नहीं है। आगे और अच्छा प्रयास कीजिए, आगे और बेहतर प्रयास कीजिए और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा दशरथ मांझी जी का जन्म कहाँ हुआ और किस ज़िले में हुआ, ठीक है, ये तो आप जानते हो कहाँ हुआ, वहाँ कौन से ज़िले में हुआ इसके बारे में, ठीक। अब मिलते हैं शाम 7 बजे, पॉलिटिकल साइंस के 25 क्वेश्चन हैं, बहुत ही अच्छे क्वेश्चंस, मतलब वहाँ भी कुछ ऐसा होगा 17 वाला 18 वाला टॉप कर रहा होगा, ऐसे क्वेश्चन हैं। जानबूझ के मुश्किल लेके नहीं आ रहा हूँ, ऐसा नहीं था कोई क्वेश्चन मुश्किल था, क्वेश्चन का लेवल हमारे पेपर के हिसाब से बस थोड़ा सा नए क्वेश्चंस थे आज, ठीक। चलिए, तो बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद, thank you so much, God bless you.